Hello everyone, welcome back to my channel. तो आज मैं आपके साथ एक ऐसी वीडियो लेके आई हूँ जिसमें मैं आपको कुछ लुक्स बताने वाली हूँ जिन्हें आप कैरी करके अपनी Friend या फिर अपने किसी रिलेटिव की wedding में जा सकते हैं। ये सभी एकदम यूनिक और न्यू स्टाइल लुक्स हैं। तो अगर आपकी एज कम है तो भी आप इस तरीके के लुक क्रिएट कर सकती हैं। ये बहुत ही सुंदर लगेंगे। अगर आप इन्हें फॉलो करती हैं तो आपको इनकी हेयर स्टाइल, लुक, ज्वेलरी सब कुछ फॉलो करना पड़ेगा और बहुत ही बढ़िया तरीके से आप एक आउटफिट क्रिएट कर सकती हैं इन सभी के साथ। तो यहाँ पे मैंने आपको कुछ ऐसे लुक बताए हैं जो अगर आपकी Friend की शादी है और आप थोड़ा सा अच्छा लगना चाहती हैं, थोड़ा अलग दिखना चाहती हैं, तो आप इस तरीके के लुक ज़रूर फॉलो करिए। ये सभी बहुत ही सुंदर हैं और काफ़ी सिंपल और काफ़ी आसानी से आप इन्हें क्रिएट कर सकते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि कुछ स्लीवलेस ब्लाउज़ के साथ सिल्क की साड़ी पहनी गई है। यहाँ पे अलग अलग कॉम्बिनेशन कलर क्रिएट किया गया है। इसके साथ जो ज्वेलरी है वो भी काफ़ी मिनिमल है। तो अगर आपकी एज कम है तो भी आप इस तरीके के लुक आसानी से क्रिएट कर सकती हैं। इस तरीके के जो ब्लाउज़ हैं आप चाहें तो क्रॉप टॉप भी परचेज़ कर सकते हैं। यहाँ पे जो ब्लाउज़ और साड़ी के कॉम्बिनेशन है वो एकदम यूनिक और आपको कम एज का दिखाएंगे। और सिल्क की साड़ी हमेशा ही ट्रेंड में रहती हैं। इन्हें आप हमेशा किसी भी फंक्शन में पहन सकते हैं। सिर्फ आपको इन्हें एक बार परचेज़ करने की ज़रूरत है और आप इन्हें सालों साल अलग अलग तरीके से पहन सकते हैं। यहाँ पे मैंने आपको सिल्वर, गोल्डन हर तरीके की ज्वेलरी का आउटफिट बताया हुआ है। जैसे ये वाला लुक आप देख सकते हैं, ये काफ़ी यूनिक है और बहुत ही सुंदर लगेगा। अगर आप चाहते हैं तो बाल ओपन भी कर सकते हैं, नहीं तो इस तरीके का गजरे वाला लुक भी बहुत ही सुंदर लगता है क्रिएट करने के बाद। इस तरीके की साड़ी अगर आप चाहते हैं तो आप अपनी मम्मी से भी बोरो कर सकते हैं। सभी की मम्मियों के पास इस तरीके की साड़ीज़ अवेलेबल होती हैं और आप इस तरीके का लुक आसानी से क्रिएट कर सकते हैं। आपको सिर्फ इनका जो ब्लाउज़ है वो खुद से स्टिच करवाना पड़ेगा। अगर आप चाहते हैं तो कोई क्रॉप टॉप या फिर जो आजकल टॉप के साथ भी साड़ी स्टाइल करने का ट्रेंड है वो कर सकते हैं। जो ज्वेलरी है वो जो आप अमेज़ोन से परचेज़ कर सकते हैं, उसकी जो लिंक है वो मैं थोड़ा बहुत डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। तो अगर आप कोई यूनिक स्टाइल ज्वेलरी सोच रहे हैं परचेज़ करने का तो मेरा डिस्क्रिप्शन बॉक्स ज़रूर चेकआउट करिएगा। ये सभी जो लुक हैं वो काफ़ी सिंपल हैं और काफ़ी आसानी से क्रिएट हो जाएंगे। इनका जो मेकअप है वो भी काफ़ी मिनिमल है। हेयर स्टाइल आप अपने अकॉर्डिंग रख सकते हैं। आजकल बन की हेयर स्टाइल काफ़ी ट्रेंड में है। और जो इस तरीके की आप ज्वेलरी देख रहे हैं वो आसानी से और काफ़ी अफोर्डेबल रेंज में आपको मिल जाने वाली है। इसकी जो साड़ीज़ हैं जो मैंने इस वीडियो में दिखाई हैं वो सभी भी काफ़ी अफोर्डेबल हैं। मैं उनकी भी लिंक सर्च करके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। तो अगर आप परचेज़ करना चाहते हैं कुछ इस तरीके की अफोर्डेबल साड़ीज़ जिन्हें आप बढ़िया तरीके से क्रिएट कर सकते हैं तो उनकी भी सब चीज़ें मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। यदि आप कोई डे फंक्शन अटेंड कर रहे हैं तो आप सिल्क की साड़ी के जगह कॉटन की साड़ी भी पहन सकते हैं। जैसे कि यहाँ पे दिखाया गया है, जो ये ब्लाउज़ है, ब्लाउज़ की जगह आप ईज़िली आसानी से क्रॉप टॉप पहन सकते हैं। कुछ क्रॉप टॉप्स की लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, तो आप वहाँ से जाके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ज़रूर चेकआउट करिएगा। और मेरा जो इंस्टा पेज है उसे ज़रूर फॉलो करिएगा, मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी है। और यदि आप मेरे साथ कोलेबोरेशन करना चाहते हैं या फिर मेरे चैनल में अपनी वीडियो अपलोड करवाना चाहते हैं तो आप मुझे मेल भी कर सकते हैं। मेल आईडी भी मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी है, तो आप वहाँ जाके डिस्क्रिप्शन बॉक्स ज़रूर एक बार चेकआउट करिएगा।
ये सभी जो लुक हैं वो काफ़ी यूनिक हैं और सिंपल हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं, यदि आपकी कोई सिंपल साड़ी है तो आप उसमें ज़रा सा लेस लगवा के और ब्राइट कलर का ब्लाउज स्टिच करवा के इस तरीके के लुक क्रिएट कर सकते हैं। ये बहुत ही सुंदर लगेंगे। यदि आपकी नई नई शादी हुई है और आप कुछ एकदम सिंपल यूनिक स्टाइल लुक पहनना चाहते हैं कोई भी फ़ंक्शन में, तो आप इस तरीके के लुक पहन सकते हैं। ये बहुत ही बढ़िया लगने वाले हैं आपके ऊपर और हर एज ग्रुप के साथ ये बहुत ही अच्छे लगते हैं। यदि आपका कोई पुराना टॉप है या कुछ है और जिसका कलर कॉम्बिनेशन मैच हो रहा है साड़ी के साथ, तो भी आप इस तरीके का पहन सकते हैं। और जो आप देख सकते हैं ज्वेलरी है वो भी काफ़ी यूनिक है और stylish है, तो आप इस तरीके की ज्वेलरी एक बार परचेज़ करके उन्हें अलग अलग आउटफिट के साथ पहन सकते हैं। तो कुल मिला के मैं आपको ये बताना चाहती हूँ कि आप अफोर्डेबल रेंज में अपने लिए कितने अच्छे तरीके से अलग अलग लुक क्रिएट कर सकते हैं इसके अकॉर्डिंग। तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा, उसमें कमेंट और उसे शेयर करना मत भूलिएगा और हाँ, मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर करिएगा।